हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपको डिजाइनर गाउन बनाना बताऊंगी 12 साल की बेबी के लिए ये मेरा डिजिटल प्रिंट का फैब्रिक है और मैंने अस्तर का फैब्रिक लिया है सबसे पहले हम अस्तर पर कटिंग करेंगे ये अस्तर क आम होल की लेंध में 6 इंच रखूंगी और यहां से हमें सीधी लेंड ड्रो कर देनी है यहां से हम चेश्ट का मेजर्मेंट लेंगे चेश्ट हमारी बेबी की जो भी उसे डिवाइड बाइ 4 करके उसमें 2 इंच एट कर देना है सिलाय के लिए मैंने 10 इंच पर निशान लगाया है और यहां पर हम कमर की चोड़ाय का निशान लगाएंगे मैंने 9 इंच पर निशान लगाया है और सिधी लाइन ड्रो कर देनी है साइट से भी हम लाइन ड्रो कर देंगे arm hole के लिए हम 1,5 इंच पर निशान लगाएंगे back arm hole के लिए और front armhole के लिए 1 इंच पर निशान लगाएंगे और दोनों निशानों को हमें round shape डो कर देना है गले की चोड़ाई में 4 इंच रखूँगी और आगे की गले की लंबाय में 3,5 इंच रखूँगी और हमें इसमें बोर्ट शेप ड्रो कर देना है फ्रन्ट और बैक नेक में सबसे पहले हम बेक आम हॉल और बैक नेक की कटिंग करेंगे और इसमें से एक पार्ट को निकालते हुए हमें इसे वापस से टूफोल कर देना है और फ्रंट आम हॉल और फ्रंट नेक की कटिंग कर देनी है यह मेरे दो पीस है अस्तर के अभी मेन फेब्रिक को हमें मेन फेब्रिक के उपर हमें इसे रखते हुए सिंपली ड्रो कर देना है जिस इसी तरह से हमें ड्रो कर देना है दोनों फ्रांट और बैक पाट में और इसे कट कर देना है यह मैंने दोपीस कट किये है अभी हम बोटम पाट की कटिंग करेंगी अस्तर को मैंने ट्राइंगल शेप में बिचा दिया है और उपर के पाट को रखते हुए हमें इसे डोग कर देना है राउंड शेप और इसकी में 36 इंच रखूंगी 36 इंच रखूंगी 36 इंच पर हमें निशान लगा देना है और उपर से जितना भी हमारा मेजरमेंट आता है अतना हमें round शेप लेते हुए निशान ड्रो कर देना है और पूरा हम इसमें राउंड शेप्ड रोग कर देंगे और जो हमारा बचा हुआ फेब्रिक है अस्तर का पाट कम है वहाँ पर हम जॉइंट लगा देंगे यह मैंने इसमें जॉइंट लगा दिया है अभी मेन फेब्रिक को भी हम इसी तरह से कट कर देंगे मेन फेबरिक की लंबाई हमें 40 इंच रखनी है अभी हम स्टीचिंग की तरफ बढ़ते है राइट पाट के उपर हमें अस्तर का पाट रखना है और इसके आम होल पर और नेक लाइन पर और दूसरे आम होल पर हमें सिलाई लगा देनी है और इसे उल्टी साइट पलट देना है दोनों पाट में फ्रांट और बेक में हमें इसी तरह से आम होल पर और नेक पर सिलाई लगा देनी है और उसे उल्टी साइट पलट देना है यह मैंने इसे उल्टी सिलाई लगा कर पलट दिया है और इस पर कवर सिलाई भी लगा दी है और इसे अस्तर के साथ जॉइंट भी कर दिया है अभी फ्रांट पार्ट में हम की हॉल बनाएंगे यह मैंने बुक्रम ली है इसकी लंबाई मैंने 6 इंच रखी है और चोडाई मैंने 5 इंच रखी है इसे हम डबल फोल्ड करेंगे और उपर से एक इंच पर निशान लगाएंगे और तीन इंच पर निशान लगा देंगे और इस तरह से हमें राउंड शेप ड्रो कर देना है इसमें बाहर की साइट से भी हम राउंड शेप ड्रो कर देंगे वन इंच के डिस्टन्स पर अभी इसे हम कट कर देंगे अभी एक्ष्ट्रा फेबिक के उपर रखते हुए हमें इसके बीच में सिलाई लगा देनी है यह मैंने इसमें सिलाई लगा कर और साइट से जो फेबिक है उसे भी हम मोडते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे यह मैंने इसमें सिलाई लगा दी है अभी इसे हम फ्रांट पाट के उपर रखेंगे और अंदर की साइट से हमें इसमें सिलाई लगा देनी है यह मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और बीच के फेब्रिक को हमें कट करना है और इसमें छोटे-छोटे कट लगा देने है और इसे अंदर की साइट पलट देना है और इसके उपर हम कवर सिलाई लगा देंगे और पीछे की साइड से हम इसमें हैंड स्टिच कर देंगे उसके बाद हम राइट पार्ट के उपर रॉंग पार्ट को रखते हुए इसके शॉल्डर जॉइंट कर देंगे Right part के ऊपर दूसरा part हमें ال्टा रखना है और इसके shoulder जॉइंट कर देने हैं यह मैंतने this shoulder जॉइंट कर दिये हैं अभी हम इसमें bottom part जॉइंट करेंगे Man fabric को और अस्तर के fabric को हमें एक दूसरे के साथ जॉइंट कर देना है सिलाई लगा कर ऊपर की side से और फ्रंट पार्ट में और बेक पार्ट में हमें इसे आटेज कर देना है उल्टी साइट रखते हुए हम इसे आटेज कर देंगे इस तरह से हमें इसे आटेज कर देना है फ्रंट में और बेक में यह मैंने इसमें आटेज कर दिया है, फ्रंट पार्ट और मैंने पिछे की साइड जीब भी लगा दी है, अभी हम इसकी फिटिंग करेंगे, इस तरह से हमें इसका मेजरमेंट ले लेना है, और जितना भी आपका मेजरमेंट है, उस तरह से आपको निशान लगाते हुए, शिलाई लगा देनी है, फिटिंग की, और जो हमारा बोटम का पार्ट है, उसमें हमें उपर से सिलाई लगाते हुए, तीन इंच तक हमें चारो पार्ट को मिलाते हुए सिलाई लगा देनी है, उसके बाद हम अंदर के मेन फेबरिक में सिलाई लगा देंगे नीचे तक, फिर उसे अंदर की साइट डालते हुए हम अस्तर में सिलाई लगा देंगे, सबसे पहले हमें मैन फेब्रिक में सिलाई लगा दिनी है फिर उसे अंदर की साइट डालते हुए हम अस्तर के पाट में सिलाई लगा देंगे नीचे तक दोनों साइट से हमें इसी तरह से कर देना है और नीचे की बॉर्डर को भी हम अस्तर की बॉर्डर को भी टूफोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगा देंगे और मेन फेबरी की बॉर्डर को भी हम पूरे में सिलाई लगा देंगे डबल फोल्ड करते हुए ये मैंने इसकी fitting भी कर दी है और नीचे की border को भी twofold करके मैंने सिलाय लगा दी है और इस तरह से हमारा designer gown बनकर ready हो चुका है friends अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को like कीजिए share कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please इसे subscribe कर लीजिए साथ में bell icon को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की notification सबसे पहले मिल सके मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys अभी हम मिलते हमारे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई